दक्टर अन्दीका महाजन जी जो के निरावल जी रोकाने महार ने वो भी जो नने ज़िक्दी के तेजार पेने वो साझे कान के उन्ना वेट्ट ςनिकी जियां आखे दें डक्टर अन्दीका महाजन जी साश्रीकाल सबनू मैं जिवेकी इनंग दस्या डॉक्टर मित्रिका महाजर आईवी हस्टाल देवेचे अज़ा गंसर्टर निरॉल्जिस्ट फाम कर दिया सब तो पहला था थोड़ी जानकारी देने प्चाहूंगी निरॉल्जी विपाग दी बिमारिया बारे सब तो कॉमन जड़ी बिमारी है निरॉल्जी दे वेचे जो की आम तो और थासी मरीजा जो देखने है सेरदर्दी बिमारी सेर दर्ध बहुत किसंसला है ज colony cham जड़ी को जड़ नौर्मल जन्ता दें माइग्रेन दी बीमारी बहुत कॉमन थे स्वाइखत हो है जणका खना COP3 है माइग्रेन दी पैस्वाइखति लगव्ती जरी नाड़ी फट्टी-ईल्टी-मथ पाने हैं। जह मानगों किसीनों 2-3 मिने पिच्छों तदी एक सेर्थर दा अटैक होगे ता उन्हों आसी SOS पेंपिलर दे दिने हैं। बट बिलीव मी जिदो असी माईग्रें दे दवाई शुरू कर दे हैं। पेशेंट दे क्वालिटी ओफ लाइफ पिल्कुल ही बैटल हो जाती है। क्योंकि जिनने भी फील किता होएगा माईग्रें दा दर्द जड़ा है। वो बंदे नों बहुत जादा नीवा कर दिल्दा है। जिदो किसी ता दर्द चिटता है कहीं कहीं वार दो दो तिन तिन दिन दर्द चली जानदा है। बंदा कामते फोकस नी कर पानदा। यह सारी प्रॉब्लम्स होनी है। माईग्रें तो बाद सेकींड कॉमन कारण है गया टेंशन हैड़ें। यह बला टॉपिक बहुत कॉमन है। कई वारी बहुत लोग सामने अपने सामने नहीं आंते। जड़ी एंग्जाइटी और डिप्रेशन दी प्रॉब्लम है गी है। ताइम दे नाल बहुत जादा बदी जा रही है। जिवे जिमे समा बदलता जा रही है। प्रॉब्लम बदी जा दिया। तो यह कहलो जिवे अपनी दुनिया फास्ट हो रही है। जिन्या साड़ी कोल अपने लिए ताइमी है गा। अपा सारे अपने कमा चुरुजे हो हैं। ते मेंटल हेल्थ किसी कोल भी फोकस करेंडी ताइमी है। जादा दर जो में देख्या हैं मेंटल हेल्थ लई। लोग सामने आंतों कब्रांदे है। यह एक्सेप्टेंस ही बहुत जादा लोग का नूँ अखी लग दी है। पी यार मेनों डिप्रेशन है। यह मेरा मान हुदास रेंदा है। मेनों नीद नियांदी मेनों कब्राट हुंदी है। मेरा कल्ला कल्ला रेंदा मान करदा है। इरिटेबल रेंदा है बंदा। ऐस सारे लच्छन जड़े है। आपने देश्च भी बहुत जादा है बट जिमे मैं किया कि लोग सामने आंतों का ब्रांदे अभिसानु अजी ही कोई दिक्कत है गिया बट मैं हुनता हूँगी आजकल तक अड़ेवटे फिल्म स्टार्जी में कि उसी काफी फिल्म स्टार्ज ने जिमें दिपिका पादुकौन वगेरा उना ने आके अपनी मेंटल हेल्फ का रहे हैं सब्दे अग्पे बोल ले हैं ओ एक तरह ओदा की फोकस होएगा अभी असी जड़ा मानसिक रोग है एनों इग्नोर ना करिये और ओपनली अपा हेल्प लेए क्योंकि जदो आसी सही टाइम दे हल्प कर दे आमानसिक रोगा देवेच मरीज ओधी विक्वालिटी ओफ लाइफ बहुत इंप्रूवड है टेंशन हेडएक दे लचना देवेच बास एक तहरे इस तरीके दे दर्द हुंदे हैं भी लगते कि किसी ने कस के मत्ते कपड़ बांगता हो शुग मरीटन कीसी कामते कप दКरनी करना सूब ऊटके कामते जांता मानना चो चोप चोप रहना फाल तुझ रोना आई जाना दिना किसी गालतों चोप पह के रोई जना ते हेल्प देगें। हेड डेप्रेशन मिर्गी है। निरलोगी देवेच मिर्गी जड़ी है यह बहुत पीमारी है। मरीज हैं पर मिर्गी को सबगानिए.. कि फुसते लेखें कि दो कुछ सबूढे़ trips को सब्सकिते लेखें के कि कारण है। ब्रेन मों ऑक्सीजन दी सप्लाई काटगी हाइपॉक्सिक ब्रेन डैमेज हो गया उत्थे दाग पैगे उत्थो मिर्गी उठ दिया है दुज्जा कारण बच्चे दी शुगर किसी भी कारण करके काट जानता है हाइपॉग्लाइसीमिक डैमेज हो जानता है ओदे अच भी प बच्चे मदर दे अंदर ही जदो बच्चा होंदा है फीटस दे दोरान ही ओधी अधी सेल्सी मुवमेंट होंदी और प्रॉपर ब्रेन डिवेलप हुनदा बट जे किसी कारण वाश ब्रेन दी डिवेल्मेंट प्रॉपर ना होए ता भी बच्चे आच मिर्गी दे लक्षा आयन दी है कहीं के साच EEG भी नॉर्मल आ दी है ता मेरी रिक्वेस्ट रहूगी अगर MRI और EEG नॉर्मल है ता भी आपक्लीनिकल हिस्ट्री ते रिलाय करना है तीन तो 35% लोग का दी MRI और EEG नॉर्मल हो सकती है बट प्रेशन दों मिर्गी हो सकती है तक के बन असी MRI और EEG द मिर्गी किसम दी मिर्गी है मिर्गी दा कारण की है इस तो अलावा जिमें नसा दी प्रॉब्लम आजन दी है हाथ पैर जिमें सोन होन लागें दे कीडियां लड़न लागें ज्यादा तर शुगर दे मरीजां चे सेकिंड मोस्ट काउमन तारण हेल्कोहल जिदो असी लंपे समय लई शराव दा सेवन कर देयां साधियां नसा जनियां डैमेज हो जानतियां है जिदिना लाथ पर सुन हो सकते हैं खिडियां लड़ सकते हैं पिछे जी मेरे पुल तिन चार मरीज रहे हैं जिन्नों लगता तो शुरू होगा और बामात यह होगा विदिन थ्री फोर टेज उदे हाथ भी काम करने छोट जानते हैं बहुत किस्मा दा एलजी बीएस है गया ओदेज जड़े तेज की सम्ता हो देज एक दो दिना दे वेच वेची मरीज हाथ पर खड़ जानते हैं एद्धा दे ऐसे चार-पंच केस पिछले एक साल दे अंदर-अंदर हैंडल किते ने एना तर डाइग्नोज जड़ा है एनसी नाल बंदा है नर्फ कर्ड़क्शन स्टड़ीज जो ऐसी आईवी हस्पितार खनेज कार रहे हैं अपने पूरे एरिया दे वेच चाली किलो मेटर दे रेडियस जड़ी एनसी बीएंजी है हो के वल एक्थे हो रही है आईवी लाग्ज तर जो कोई के ऐसा मरीज जानता है सड़नली लगता खड़िया आप हाथपैर खड़के नहीं वो मोस्ली एलगीज दा मरीज है एलगीज दे वेचसी एक दवाई है जिन हो आईवी आईजी ओ दिन नया और बहुत अच्छा प्रोफ नोसिस है एदा 85% रिकवरी रेड है सौरी इस ताइप मेरे कुल वीडियो अच्छ नहीं है गिया बट मेरे कुल ऐसे पेशेंट्स आये हैं जिना दे हाथपैर टोटली खड़े होगे सी सिर्फ गर्दन और फेस हेल रिया सी और आज दी डेड़ चो बच्चा 16 साल दा बच्चा है वो अपना राम नल तोर फेर रहा है हजेरी चाल दे विच थोड़ा पहर है फिजियो थेरपी हो दी एक्टिव जाल दी है बाकी जड़े तेन चाल के सी ओ थोड़े का स्वीर सी और ओफ उन टोटली आपने आप सारा खुश कार दे हैं ता लगी बीएस हो गया एवे ही एक लंबी ब्मारी जिदे है लगी बीएस ता ही क्रॉनिक रूप जिदो कि उठंच दिक्कत आंदी है तोरों फेरा मुश्किल हो जाना है एसको अलावा जिमें आसी सब जान देया पार्किंसन दी प्रॉब्लम बड़ी कॉमनली आसी देख दे हां बजूर्गा दे वेच जादा तर होंती है हाथ दा कंबनाव स्लो हो जाना मरीज स्लो हो जाना है हा आसी जडिया दबाईया दिन देया ओदेना मरीज दे क्वालिटी ओफ लाइफ काफी इंप्रूब हो जाती है एस तो अलावा एक मायस्थिन या नाम दी मिमारी हुंदिया रीसेंट्ली में चार-पंच गेस डाइगनोज किते हैं कुछ ब्रीफ चलक्षन हो दे दसानी और आसा दे मसल दे वेच जड़ी जंक्षन है ओदे वेच जड़ी अपने रिसेप्टर है उना के खिलाफ एंटी बाण जाती है जी एसी एक प्रेंगा पात्वेजस्ट डिसकर्शन ली इस बिसकस करिये ब्रें जड़ा है वो सिगनल पेजदा है नसा नो नर्वस नो नर्वक क एक एक्षन दे दिया मसल जी में फॉर एक्जेम्पल मेरे दिमाग चा रहे है वी मैं एतो है पैन चकना है तब ब्रेंडे की किता इक सिगनल जन्रेट किता और सिगनल नर्वस ने नर्वस और मसल्स दे वेच चब एक केमिकल रिलीज होंता है ओं मसल नो केंदा है या नियूरो मस्कूलर जंक्शन केंदे है एदिवियेक बिमारी है जिन्नों मायस्थीनिया केंदे है वो दे टिपिकल नच्छन की हुंदे है क्योंकि है कॉमन है मैं चार्जिया भी सबनों पता लग गे कई वर मरेज दी एक कख नीवी पैजा दिये डूपिंग और फाइले ज जिन्नों टोसिस केंदे है साधी पार्शा दे वेच खान पी जड़ा है ओखा लगदा है थकान होन लग जन्दी है जिदों स्वालो कर दे है ओ मुश्किल हों दिये स्पेशली लीकवेट्स लीकवेट्स काई मरे नक्चो बार आने शुरू हो जन्दी है मरेज नों बै के उ विखना है वो सारी मसल्स का अटकाम करेंगे मायस्थिनिया दी विमारी और जे विमारी बहुत जादा जोर फाड ले और असी टाइम से डाइग्नोस ना करें तो एदे च रेस्पिरेटरी मसल्स इंवाल्व हो सकते है मरीज वेंटिलेटर का पौन सकता है ता जे अजी है को अटकाम करेंगे मायस्थिनिया है ते जे यसी एदा वदिया इलाज करेंगे ते पंदा ठीक रहेंगे उन्चो मेरा अजी टॉपिक है गया है उदे बादे खोड़ी सी दिस्कुर्शन करनी चाहूंगी जो कि ब्रेट एंड बटर है कि रॉल जी दा अध्रांग दा मरीज जेडा है गया ओ बेसिकली लखुआ गयलो प्रैलिसिस के लो अपने कोर पहुंच दा है गया उन्द लखुआ या प्रैलिसिस किन्नी टाइप्स दा है गया या ता कई वरी नस ब्लॉक हो जान दिया जिन् कुछ और भी मरीज होंदे हैं जिन्नों ट्रांसियर्ट इस्टीमिक अटायक केलने हैं मरीज आया मरीज ने क्या मेरा ना एक हाथ और लात जड़ी है वह बिल्कुल चल नहीं हाट पीसी बट ती मीट ने अंदर अंद दुबारा चल पी जी हा पेशन जिदो अपने को है ट्रांसियंट तो पार जोड़ा कंटे तो थल्ले थल्ले डेफिसित आया और अपने आप रिकवर होगा वह एक वार्निंग साइन है वार्निंग की हून तानू अतरांग होएगा है ना देख्या गया है कि 80 तो 90 लोग तानू पीया ये तो बार पहले अट ताली कंटे दे अतरांगो होँ था पूरा पूरा चांस है इस सकार के असी इमेजेट हॉस्पिटलाइजेशन एडवाइस कर देया खून पतले थे टीके लगाने या जे यासी मरीज नू एगल समझा सकिये कि यार जिदा पासा खड़ गया उस तो वाद इंपॉर्टन तेरा ही दाले क्यों बचांदा रूप लेता है पिछले मी ने अंदर-अंदर क्योंकि सर्दिया में ने काफी अधरांगदे अटायक हुदे हैं पिछले मी ने अंदर-अंदर चार तो पंच मिनिज मेरे को ट्रांजियंट इस्टीमिक अटायक दे दाखल रहे है जिना नो वसी प्रॉपर कांसल किता कि एक वार्मिंग है दो-तिन दिन अब्जर्वेशन करनी बहुत ज़रूरी है और कारण लबना भी है क्लॉट की थोंट कही है करते हैं अब ड्रांजियंट इस्टीमिक दे हैं भी जे डैफिसे एक कंटे दे अंदर आप ठीक हो जै हुआ उननो टी आये करें दे यह कुछ रिस्क फेक्टर ने, ती बंदे नो दमाग दे वेचे क्लॉट कि बत अपने को लोपिटीज मरीज आता है, वो पुछ दा है, यार मेरे बालदे नो स्ट्रोक हो गया, मिनू हो सकता है, उन्हों से कितना गाइड दराने, जड़े मरीज नो शुगर है, बीपी है, हार रेस्ट्रोन बात रहता है, वो मरीज या मुटापा है, वो मरीज जड़े हाई रिस्क कैंडिडेट है, कि उन्हों दमाग दे ब्लॉट जानती, प्रॉब्लम हो सकती है, उसी तरीके नल ब्रेन दी नस फटन दे भी कुछ रिस्क फेक्टर है, जिनाच एज होगी, बीपी द नसादी की कमजोरी है, वो भी एज डिलेटिड है, वो दे नल, अल्कॉहल पीन नल, कोलेस्ट्रोल दा प्लस माइनस रोल है, कोलेस्ट्रोल दा रोल जादा प्लॉटिंबल है, सो ए इन शॉर्ट अपने रिस्क फेक्टर ने जड़ेकी अधरांक हो सकते है, जनागत, ए एक बहुत कमन निमोनिक है, स्पोर्ट अ स्ट्रोक, कि दो आसे कमांगे कि मरीज नू अतरांग हो गया, तेदा निमोनिक है, बी फास्ट, बी तो बैलेस्, मरीज अपने कुल केड़े लचना ना ला सकता है, हो सकता हो दा बैलेस्ट भी गड़ रहे है, वो एददर उदर डोल है, चक्करा आ रहे है, उल्टी आ रहे है, उस तो लवा अक्खा, अक्खा दे वेच जिमे में घस्यासी, आखरी पलक दर गेल जाना, ओं मायस्थियाज भी हो सकते है, डिपेंडिंग अपन एदिच भी आसके है, आखरी विजन तो लॉस होना, सदनली बैठे बठाए इक मर सदनल लॉस हो सकते है, फेस दे एक साइड मों टेटा होना, फेस एक साइड मों टेटा होएका दर बंदेरी स्पीच जड़ी हो सलर्स हो सेगी, आंस की वीखना साना, स्पीच दी वीखना ज़ी होना, ते टाइम टु पॉल अम्डूल एंबुलस, अधे लह यसी एक टिक्ट पेहले साठे चार कंटे दे अंदर अंदर जे ब्रेंडे वेच प्रेंड गया है और मरीज आपने कोल पहले साठे चार कंटे पहुंचया है तब असी थ्रॉम्बो लाइसिस दा टीका जो भी तुसी हार्ट अटाइक दे वेच भी सुन्या होएगा हाट अटेच भी खून पतले दा टीका लगता है सेम टीका ब्रेंडे पेशन्स नो भी लागते हैं बट ब्रेंड दा लिड़ा काम है और थोड़ा सोच के करना बेंदा है हर मरीज नो असी तीका नहीं ओफर कर सकते तो पहला स्पेशलिस्ट दी राय लेना ब्रेंडी स्कोरिं असी देख दियां भी एस टीके नहीं लाब होगा या नुक्सान हो सकते क्योंकि की हुंदा भी नास से गदा ब्लॉक है असी टीका लाया तेजी ना नाडुचो लाया कदी-कदी बीपी भाई हो नाल और नास दे विच्चो प्लॉड कड़ दे होई ब्लीडिंग हो जाते है जे मरीज ने विच्च ब्लीडिंग हो जे उस टीके तो बातता उनों बचाना बहुत आप है तो एक रिक्वेस्ट है रहेगी तानुसार्या नों भी थ्रॉंबोलाइसिस लई एक टर्श्री केर इंस्टिट्यूट चो पेज़ो जितने की निरॉलोजिस्ट पैखे ने ताक है ठीका लबा लिए एस कंपेर तो फिनाटी पाकिये दे चो एही चीज है यह भी स्ट्रोक जड़ा है यहां तर नाड़ी ब्लॉक फोन कारके हो सता है यहां ओदे मिचे नास्पटल लागे एक टीपिये बारे जड़ा में तानुकिया ठीके बारे एदी एलीजिबिलिटी ह है यह जिन्नों भी असी डाइगनोस का लिए स्ट्रोक अठारा साल तो उपर भी उमर होवे ते पहले साधे चार कंटे दे अंदर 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 है टीका लाग सकता है बट जिवे में क्या हर मरीज नू नू नहीं लाग सकता कोछ यही कॉंट्रा इंडिकेशन है याने जिन